Welcome to our channel friends, आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, मैंने आप लोगों को सुबह ही बता दिया था कि अपना जो IBPS PO का नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। अब ऑफिशियली नोटिफिकेशन आ चुका है, अपने वैकेंसी के बारे में बात करेंगे, कितनी वैकेंसी है कैटेगरी वाइज और किस तरह से अप्लाई करना है। देखिए, पहले से ध्यान से देख लीजिए, IBPS clerical SBPO के फॉर्म में बहुत गलतियां कर रहे हैं स्टूडेंट और फिर बाद में आके बोलते हैं सर ये गलती होगी क्या, दोबारा फिल किया जाए, सर क्या किया जाए, तो वो एग्जाम तक आपके जो स्ट्रेस है वो बनी रहती है। तो कंप्लीट इस वीडियो को देख ले तो आपको जो गलतियाँ आप लोग करते हो वो ना करें, क्योंकि एक बार अगर आप लोग फॉर्म भर रहे हो तो साढ़े आठ सौ रुपये अगर लगा रहे हो तो यार अच्छे से फॉर्म भर लो, कोई जल्दबाजी ना करो। अब आपने फॉर्म भर दिया, आपने कुछ गलतियां उसमें कर दी, अब दोबारा बार बार वही चीज़ें पूछ रहे हो, अब उसमें कुछ नहीं होगा, आप लोगों को दोबारा फॉर्म भरना पड़ेगा, साढ़े आठ सौ रुपये दोबारा से लगाने पड़ेंगे अगर आप लोगों को अपनी संतुष्टि चाहिए। अब अगर नहीं भरोगे तो वही एग्जाम तक आपके जब तक फाइनल अगर आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता आपको वही टेंशन रहेगी, सर उसमें वो गलत रह गया, उसमें वो गलत रह गया, क्या होगा, हमें रिजेक्ट कर देंगे, वो कर देंगे। तो इससे अच्छा पहले ही देख लो कि क्या कुछ कैसे करना है, तो कंप्लीट आपको इसके अंदर मिल जाएगा। तो वीडियो को मैक्सिमम शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। तो चलिए बात करते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में। देखिए, ऑफिशियल नोटिफिकेशन IBPS का अपना है और इसमें 2022-23 के लिए जो वैकेंसीज हैं उनके लिए बोला गया है। दिसंबर और जनवरी के अंदर उन्होंने बोला है कि हम जो अपना एग्जामिनेशन रहेगा वो कहीं ना कहीं टेंटेटिव रहेगा इनका। आगे अपने देख लेते हैं, इसमें इन्होंने जो भी मेंशन की रखी चीज़ें। बैंक जो वो पार्टिसिपेटिंग कर रहे हैं यहाँ पे, bank of Baroda, bank of India, bank of Maharashtra, Canara bank, central bank, Indian bank, Indian overseas, Punjab national, Punjab and Sind, UCO bank, union bank of India. तो ये तो आपको पता ही है। अब एग्जाम की डेट तो वही है, देख लीजिए आप कि 20 से 10 तक आपके फॉर्म भरे जाएंगे। चार और 11 तारीख आपकी दिसंबर की टेंटेटिव है प्री एग्जाम के लिए, और मेंस एग्जाम आपका जनवरी में रहेगा, और फाइनल जो अलॉटमेंट आपका वो अप्रैल 2022 में आपको मिल जाएगा। पीईटी के लिए भी इन्होंने बोला है कि अगर पॉसिबल होगा तो हम पीईटी करवाएंगे, वो तो देखने वाली बात रहेगी कि ये करवाएंगे या नहीं। अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करते हैं, अपने सिटीजन होना चाहिए इंडिया का, मिनिमम एज आपकी होनी चाहिए 20 साल, मैक्सिमम एज आपकी होनी चाहिए 30 साल, यानी 20 साल मिनिमम, 30 साल मैक्सिमम एज आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है IBPS PO के लिए। और ये एज कब होनी चाहिए, 1 अक्टूबर 2021, 1 अक्टूबर 2021 को ये आपकी एज आपकी होनी चाहिए। अब इसमें क्या बोला कि 2/10/1991 से पहले आपका जन्म नहीं होना चाहिए, 1/10/2001 के बाद आपका जन्म नहीं होना चाहिए। तो ये चीज़ आप लोगों के लिए। बाकी आप एससी वगैरह या ओबीसी वगैरह से हो तो आपके लिए रिलैक्सेशन भी यहाँ पे है, तो आप लोग देख सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन पे इन्होंने बोला है कि एक दस ग्यारह एज ऑन दस ग्यारह, दस ग्यारह यानी दस नवंबर तक आप लोगों की जो है वो a degree in any discipline of university, ठीक है, तो आपकी जो है ना रिजल्ट जो है ना वो दस तारीख से पहले पहले आ जाना चाहिए। दस नवंबर से पहले अगर आपका रिजल्ट आ रहा है तो आप ये फॉर्म फिल कर सकते हो, क्योंकि ये है कि फॉर्म में आपका जो ग्रेजुएशन का मार्क्स डाला जाएगा, आपकी जो डेट की रिजल्ट है वो डाली जाएगी। तो आप दस तारीख तक वेट कर लो, अगर आप किसी का कोई भी फाइनल का रिजल्ट आने वाला है तो वो दस तारीख तक अपना वेट करें, दस नवंबर को आप अपना जो फॉर्म है वो फिल कर देना अगर आपका रिजल्ट आ जाए तो, ठीक है।
एग्जाम का पैटर्न आपका यही रहेगा कि इंग्लिश तीस नंबर तीस मार्क्स की रहेगी, ठीक है, बीस मिनट का सेपरेट टाइम होगा। क्वांटिटिव एप्टीट्यूड पैंतीस पैंतीस, रीजनिंग एबिलिटी पैंतीस पैंतीस, सौ क्वेश्चन सौ मार्क्स और सभी के लिए सेपरेट टाइम रहेगा, बीस बीस मिनट का एक घंटे का टाइम रहेगा। Candidate have to qualify in each of the three test by the securing minimum cut off marks to be decided by IBPS. Adequate number of candidate is decided by the, ठीक है, तो आपको जो वो सेक्शनल कट ऑफ के साथ साथ ओवरऑल कट ऑफ भी यहाँ पे जो वो करनी होगी, क्योंकि हर सेक्शन के अंदर अलग से कट ऑफ रहेगी। ये चीज़ मेंस के अंदर रहेगी कि हर सेक्शन की आपकी अलग कट ऑफ होगी और आपकी जो वो ओवरऑल कट ऑफ रहेगी एक। तो ये आपका प्री और मेंस का जो स्ट्रक्चर था। देखिए फोटोग्राफ के बारे में यहाँ पे इन्होंने बोल दिया कि ये साइज़ आपको फोटोग्राफ का रखना है, सिग्नेचर ब्लैक पेन से करने हैं, डिक्लेरेशन ब्लैक पेन से आपको करना है और लेफ्ट थंब का आपको यहाँ पे जो वो स्कैन करवाना है। तो ये तीन चीज़ आप लोगों को करनी है। इसके अलावा सिग्नेचर जो है वो कैपिटल कैपिटल लेटर में नहीं होनी चाहिए आप लोगों के, और लेफ्ट थंब है जो प्रॉपर आप लोगों का होना चाहिए। और इसके अलावा जो आप लोगों का डिक्ले डिक्लेरेशन है वो यहाँ पे ये देख लीजिए, ये वाला आपको जो वो फिल करना है, ये वाला जो है आई, उसके बाद आपका नाम, hereby declare all the information submit by me in the application form is correct, true and valid, I will present the supporting documents as as when required. तो ये वाला आपको जो वो फिल करना है और इसको स्कैन करके और उसमें लगाना है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिए, ये वाला ही डालना है आपको, और मत डाल देना, एस बी आई में अलग है, आई बी पी एस में अलग है, तो ये ध्यान रखना आप थोड़ा। इसके अलावा फीस वगैरह आप लोगों की साढ़े आठ सौ है ही, उसका कोई है नहीं। तो थंब इंप्रेशन आपका, हैंड डिक्लेरेशन, सिग्नेचर और फोटोग्राफ, ये चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे डाल दी हैं। और फोटो ये ध्यान रखना कि नए वाली हो, आपकी पुरानी फोटो नहीं होनी चाहिए, और उस टाइप की फोटो आपके पास कम से कम दस पंद्रह बीस फोटो आप लोगों के पास होनी चाहिए, जो फोटो आप लोग डाल रहे हो इसमें। अब बात करते हैं वैकेंसी की। देखिए वैकेंसी यहाँ पे टोटल वैकेंसी की मैं बात करूँ तो इकतालीस सौ पैंतीस वैकेंसी है टोटल। टोटल इकतालीस सौ पैंतीस vacancy I B P S P O की है यहाँ पे, जिसमें से जनरल कैटेगरी की सोलह सौ वैकेंसी है, ई डब्ल्यू एस की चार सौ चार वैकेंसी है, ओ बी सी की ग्यारह सौ दो वैकेंसी है, एस टी की तीन सौ पचास वैकेंसी है और एस सी की छः सौ उन्यासी वैकेंसी है। तो अब ये वैकेंसी जब आपका फाइनल अलॉटमेंट आएगा तब तक चेंज भी हो जाएगी। ये टेंटेटिव वैकेंसीज होती है, तो इसमें कुछ चेंजेज होगा, कुछ वैकेंसी इंक्रीज होगी, कुछ बैंकों ने यहाँ पे वैकेंसी अपनी दी नहीं है। जैसे इंडियन बैंक, इंडियन बैंक ने अभी रिपोर्ट नहीं किया कि कितनी वैकेंसी मैं दूंगा। और इधर अगर बात करें अपने पंजाब नेशनल बैंक ने यहाँ पे बोला कि अभी तक रिपोर्टिंग नहीं की इन दोनों बैंकों ने। तो आप देख सकते हो पंजाब नेशनल बैंक और इंडियन बैंक दोनों बैंक अच्छे बैंक है, बड़े बैंक है पंजाब नेशनल बैंक, तो इनकी वैकेंसी आएगी तो कहीं ना कहीं वैकेंसी इंक्रीज होगी। पर ऊपर ही ऊपर आप लोग देख रहे हो कि बैंक ऑफ बड़ौदा ने क्या बोला कि zero vacancy, bank of Baroda बोल रहा है जीरो वैकेंसी है इस साल, यानी जीरो का मतलब क्या होता है और एनआर का मतलब क्या होता है, ये भी आप लोगों को कन्फ्यूजन होता है। जीरो का मतलब है कि वैकेंसी जीरो है उस बैंक की, वो बैंक वैकेंसी देगा नहीं अपनी। पर एनआर का मतलब कि अभी उस बैंक ने रिपोर्ट नहीं किया है, वो बैंक रिपोर्ट करेगा कि मेरी इतनी वैकेंसी है, मैं इतना रिक्वायरमेंट आपसे चाहता हूँ आईबीपीएस के थ्रू। तो वो चीज़ होती है दोनों में फ़र्क। अब बैंक ऑफ बड़ौदा ने यहाँ पे साफ मना कर दिया कि जीरो वैकेंसी है, कोई वैकेंसी ऐड नहीं है यहाँ पे। पर पंजाब नेशनल बैंक और इंडियन बैंक बोल रहा है कि एनआरआई यानी not reporting, हम वैकेंसी को रिपोर्ट करेंगे जब आईबीपीएस फाइनल रिक्वायरमेंट आपकी जब अप्रैल के अंदर आपका जो फाइनल अलॉटमेंट आएगा उस टाइम पे ये वैकेंसी ऐड होगी और नया नोटिफिकेशन साथ में आपको मिल जाएगा कि ये वैकेंसी आपकी ऐड हो चुकी है। तो ये चीज़ आप मत, इसकी चिंता मत करेंगे, इकतालीस सौ वैकेंसी है, वैकेंसी ऐड होनी है, डेफिनेटली होनी है, क्योंकि पंजाब नेशनल बैंक आप लोगों को पता है बड़ा बैंक है, तो डेफिनेटली आपकी वैकेंसी कहीं ना कहीं इंक्रीज हो जाएगी। तो वैकेंसी का आपको नहीं उसमें कुछ करना। वैसे भी आपको पता है कि इसका जो फॉर्म है वो ऑल इंडिया भरा जाता है, ना कि स्टेट वाइज वैकेंसी है, तो आपको कोई दिक्कत ही नहीं है उसमें। अब ये फोटो का देख लो, फोटो आपका साइज रखना है साढ़े चार से साढ़े तीन सेंटीमीटर का, ठीक है। इसके अलावा जो फोटो का डायमेंशन होना चाहिए वो 200 से 230 पिक्सल का होना चाहिए, और साइज जो फोटो का होना चाहिए वो होना चाहिए 20 के बी से 50 के जी, ये मैटर करेगा। साइज आपका 20 के बी से 50 के जी होगा तभी अपलोड होगा उसमें, ये ध्यान रखना आप लोग। और ये देखिए यहाँ पे वाइट अगर बैकग्राउंड है तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आप लोगों के लिए, क्योंकि इसमें परफेक्ट आती है चीज़ें। तो ये चीज़ आपने फोटो के बारे में थोड़ा सा चेक कर लेना। इसके अलावा रेड आइज वगैरह फोटो के अंदर नहीं दिखनी चाहिए। तो आप लोगों को पता ही है जो आपकी ए फोर जो आपकी फ़ोटो होती है फॉर्म वाली, तो वो आपकी सेम होनी चाहिए इसमें, बस साइज़ का ध्यान रखना इसमें थोड़ा। सिग्नेचर, लेफ्ट थंब इंप्रेशन और हैंड रिटन के बारे में इन्होंने बोला है, तो इन्होंने अलग अलग यहाँ पे साइज़ दे रखा है देखिए। तो जो साइज़ तो आप लोगों को इनका रहेगा दस से बीस के भी रहेगा आपका सिग्नेचर का, और ब्लैक पेन से होना चाहिए, black ink pen, black ink pen, ठीक है, ब्लैक पेन से ही आपका जो होना चाहिए। और जो आपका लेफ्ट थंब है वो चाहे आप ब्लू लगाओ पहले ब्लैक लगाओ, उसमें कोई इशू नहीं है। पर आपका जो डिक्लेरेशन है और जो आपका साइन है ये दोनों ब्लैक इंक से होना चाहिए, क्योंकि ब्लैक इंक से होने का मतलब क्या है कि चीज़ें अच्छी तरीके से समझ में आ जाती है। अगर स्कैन वगैरह भी करते हैं तो उसमें चीज़ें कुछ रहती नहीं है, यानी वाइट पेपर पे अगर ब्लैक से करोगे तो वो चीज़ें साफ और स्पष्ट होगी, तो इसलिए ये बोला जाता है, इसको प्रेफर किया जाता है। तो आप लोग इसी को प्रेफर करें। बाकी आप लोगों के लिए इतना ही कुछ था, ये बाकी आप लोगों के लिए आगे एग्जामिनेशन के बारे में रहेगा। तो ये सारी चीज़ें I B P S P O के बारे में थी। अब I B P S P O का एक फ्री मॉक टेस्ट आप लोगों को दे रहा हूँ मैं। फ्री मॉक टेस्ट लगाइए, एनालिसिस कीजिए खुद को, एग्जाम का लेवल चेक कीजिए। तो फ्री मॉक टेस्ट रहेगा आपके लिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में लगा रहा हूँ मैं ओली बोर्ड का, और साथ में एक कोड आपको दे रहा हूँ B K S U code. Code note कर लीजिए आप, B K S U code. ये वाला कोड अगर आप लोग लगाओगे तो ओली बोर्ड पे सबसे ज़्यादा डिस्काउंट इसी कोड पे मिल रहा है। तो आप मॉक टेस्ट लीजिए, छः महीने की वैलिडिटी वाला ले लीजिए जिसमें सभी आ जाएंगे आपके, I B P S P O भी आ जाएगा, I B P S clerical भी आ जाएगा, S B I P O भी आ जाएगा, नेक्स्ट अगर कोई एल I C का एग्जाम आता है वो भी आ जाएगा। तो सारे एग्जाम एक ही मॉक टेस्ट से आपके कवर हो जाएंगे। तो सिक्स मंथ वाला अगर आप लोग लेना चाहो तो ले सकते हो, उसमें B K S U code लगाने पे आपको मैक्सिमम टू मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। और इसके अलावा ओली बोर्ड पे फ्री मॉक टेस्ट जो मिल रहा है, एक free mock test I B P S P O के लिए, उसके लिए आप लोगों को जो लिंक दिया रखा है नीचे डिस्क्रिप्शन में, उस पर जाकर रजिस्टर करना है। रजिस्टर करने के लिए आप लोगों को अपना नाम, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डालनी है और रजिस्टर कर लेना है। जैसे रजिस्टर करोगे आपको फ्री मॉक टेस्ट मिल जाएगा, बिल्कुल फ्री है एक मॉक टेस्ट, उसको लगाइए आप लोग और देखिए, एनालिसिस कीजिए। एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट है, एग्जाम ओरिएंटेड मॉक टेस्ट है, तो एक बार जाके आप लोग जरूर चेक कीजिए। Thank you दोस्तों। अगर इसके अलावा भी कोई डाउट रहता है आप लोगों को तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, Telegram ग्रुप और चैनल दोनों ज्वाइन कर लो, वहाँ पे सारी चीज़ें फ्री मिलती रहती है, मॉक टेस्ट वगैरह, टेस्ट वगैरह, जो भी Memory based क्वेश्चन होते हैं, Memory based पेपर होते हैं, सारी चीज़ें आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। तो ज्वाइन करो टेलीग्राम जाके जल्दी से, उसका भी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा। तो दोनों चीज़ें आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। और इसके अलावा अगर आप लोग चाहते हो कि Current Affairs सर अभी आईबीपीएस में देखा, एसबीआई में देखा, करंट अफेयर का बहुत ज़्यादा डीपली क्वेश्चन आ रहे हैं, तो उसके लिए अफेयर क्लाउड एकमात्र सोर्स है। उसके अलावा कोई सोर्स नहीं है, कहीं से क्वेश्चन नहीं आ रहे। अफेयर क्लाउड ही एकमात्र सोर्स है और उसको आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा। उनकी पीडीएफ जो मंथली आती है उनको पढ़ना होगा, तभी जीएमएस स्कोर आएगा। अब ये नहीं है कि आप एमसीक्यू करके और जीके में आप लोग चाहते हो तीस नंबर लेके आ जाएं, तो वो है ही नहीं। अभी एमसीक्यू करके जाओगे तो आपके सेक्शनल कट ऑफ पास होने के भी चांस नहीं है, तो ये चीज़ ध्यान रखें आप लोग, सेक्शनल कट ऑफ पास होने के चांस नहीं है अगर आप लोग एमसीक्यूज करके जाओगे तो। तो इसलिए डिटेल में जीके को पढ़ना पड़ेगा और सारी चीज़ें समझनी पड़ेगी। हर क्वेश्चन की आपको कम से कम दो या तीन एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन करनी होगी, तभी जीके के अंदर आपके मार्क्स आएंगे। ये बात सच्चाई है जो आपको कोई एजुकेटर नहीं बताएगा, क्योंकि उनको सिर्फ अपने कोर्सेज बेचने से मतलब है। उनको ये नहीं दिख रहा कि हम सिर्फ एमसीक्यू, एमसीक्यू करवा रहे हैं तो स्टूडेंट के मार्क्स नहीं आ रहे वहाँ पे, क्योंकि क्वेश्चन ही नहीं पूछ रहा एमसीक्यू से वो आजकल। अब क्वेश्चन ही वो डीप पूछ रहा है, तो डीप पूछ रहा है तो अपने को भी डीप प्रिपरेशन करना पड़ेगा। अब ये थोड़ी अपने जीके छोड़ ही दे, अगर जीके छोड़ देंगे तो बाकी स्टूडेंट हमसे आगे चले जाएंगे, फिर भी अपने पीछे रह जाएंगे। तो चीज़ें कुछ नहीं छोड़नी। जब मैथ्स और रीजनिंग में अपने बड़े से बड़े क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, जैसे two D three D mensuration अपने कर सकते हैं, प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चन अपने कर सकते हैं, हाई लेवल के डीआईज अपने कर सकते हैं, रीजनिंग में बड़ी बड़ी पजलें सॉल्व कर सकते हैं, तो जीके को क्यों ना डीप में पढ़ लिया जाए, तो वहाँ से भी अच्छा स्कोर आ जाएगा। और डी पे, जीके में आपको करना कुछ नहीं, सिर्फ पढ़ना है और पढ़ के ही आप लोगों के मार्क्स आ रहे हैं। और सिलेक्टेड क्वेश्चन होते हैं, आप लोगों को पता ही है बैंकिंग में कौन से क्वेश्चन आते हैं, तो सिलेक्टेड क्वेश्चन ही मिलेंगे आप लोगों को अफेयर क्लाउड पे। बैंकिंग तो आप लोगों को कंप्लीट एनालिसिस के साथ मिलती है उनकी, करंट बैंकिंग और स्टैटिक बैंकिंग दोनों ही। तो जाइए, अभी लिंक डिस्क्रिप्शन में लगा रहा हूँ दोनों के, तो जाके चेकआउट कीजिए और BANKINGSUCCESS कोड यूज कर लीजिए, एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा डिस्काउंट आप लोगों को ऐप पे मिल जाएगा अफेयर क्लाउड की। तो अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। Thank you दोस्तों, have a nice day.